नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि हिमाचल कैबिनेट के बड़े फैसले जो है सरकार द्वारा लिए गए हैं। आज कैबिनेट की बैठक थी, तो क्या फैसले जो है हुए हैं पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है, वीडियो को शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि कैबिनेट मीटिंग हिमाचल में मेरिट के आधार पर होगी मल्टीटास्क वर्कर्स की भर्ती। तो हिमाचल प्रदेश की शिमला से न्यूज़ है कि हिमाचल कैबिनेट की बैठक जो है आज सीएम जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में हुई। बैठक में मल्टीटास्क वर्कर्स के लिए एक बड़ा फैसला लिया गया है। अब हिमाचल में मल्टीटास्क वर्कर्स के 8000 पद मेरिट के आधार पर भरे जाएंगे। इसके साथ ही एसडीएम की अध्यक्षता में एक कमेटी भी बनाई जाएगी। साथ ही छात्रों को लैपटॉप देने का भी फैसला लिया गया है। इसके अलावा कंडाघाट, सोलन व पांवटा के लिए रिवाइज्ड प्लान बनाया गया है। जाहिर है कि हिमाचल प्रदेश में मल्टीटास्क वर्कर्स के 8000 पदों पर भर्ती प्रस्तावित है। सरकार चुनाव से पहले हर हाल में यह भर्ती करवाना चाहती है। इससे पहले 4000 पद जो है नियम 18 के तहत करुणामूलक आधार पर सीएम की संस्तुति पर भरे जाने थे और शेष 4000 पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए जाने थे, लेकिन अब से सभी मेरिट के आधार पर भरने का फैसला लिया गया है। पहले कैबिनेट की बैठक शनिवार को होनी प्रस्तावित थी, लेकिन विधानसभा में बजट पर चर्चा को लेकर यह बैठक जो है सोमवार के लिए टाल दी गई थी। तो इस प्रकार ये फैसले जो है हिमाचल प्रदेश की कैबिनेट में लिए गए हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।